हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि आपकी भेड़ बकरियां या Bakre Bakriya kamjor हैं, जुगाली नहीं कर रही हैं, भूख नहीं लग रही है, सुस्त हैं, तो उस स्थिति में आपको कौन से दो इंजेक्शनों का उपयोग अपनी भेड़ बकरियों में करवाना चाहिए बेटर रिजल्ट के लिए। कौन से ऐसे इंजेक्शन होते हैं, उनकी कितनी डोज देनी चाहिए, कब कैसे लगाना चाहिए, प्रेग्नेंट हैं या छोटी भेड़ बकरियां हैं तो उनको कितनी डोज देनी चाहिए, क्या सेफ है या नहीं, कितने दिन की डोज यदि आप अपनी भेड़ बकरियों में लगाते हैं तो बेटर रिजल्ट आपकी भेड़ बकरियों में देखने को मिलता है, या किस तरह के रोग हो जाएं तो भी आप उस इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। यानी कहने का मतलब है कि आज की वीडियो के आपको बताया जाएगा उन दो इंजेक्शनों के बारे में बहुत ही अच्छी जानकारी दी जाएगी। यदि आप उन दोनों इंजेक्शनों का उपयोग अदर डिजीज़ हो जाती हैं तो उनमें भी यदि आप प्रयोग करवाते हैं तो बेटर रिजल्ट देखने को मिलता आता है। कौन सा इंजेक्शन है वह भी बताया जाएगा। चैनल पर जितने भी जो भेड़ पालक हैं, बकरी पालक हैं, पहली बार जुड़े हैं या नए आए हैं तो पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। देखो, भेड़ बकरियों में इस तरह की दिक्कत हो जाती है, चाहे बड़े बकरे हैं उनमें इस तरह की दिक्कत हो जाती है। कई बार बकरियां खाना नहीं खाती हैं या कम खाती हैं या जुगाली नहीं करती हैं, सुस्त सी रहती हैं, या जो भेड़ पालक बकरी पालक हैं वह अपनी भेड़ बकरियों को किसी चारागाह में चराने के लिए लेकर के जाते हैं तो वहाँ पर कई इस तरह की भेड़ बकरियाँ हैं जो कि अलग हो जाती हैं, अलग कोने में जा कर के बैठ जाती हैं, कुछ खाती पीती नहीं है, तो भी आप उन इंजेक्शनों का उपयोग उन भेड़ बकरियों में करवा सकते हैं। इसी के साथ साथ यदि भेड़ बकरियां कमजोरी आ गई है, कई भेड़ बकरियों में इस तरह की कमजोरी आ गई जिससे कि भेड़ बकरियों में उठने बैठने में दिक्कत आ रही है, बकरियों में अकड़न आ गई है, चलने में दिक्कत आ रही है कमजोरी की वजह से। देखो, कमजोरी आ जाती है तो तो उस स्थिति में भी आप उन इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। या यदि आपकी बकरियों में कई इस तरह की जो बीमारियां हुई थी, कोई भी बैक्टीरियल, वायरल, जिस प्रकार से निमोनिया, थनैला रोग या अदर कोई डिजीज़ है, एक्स वाई जेड कोई भी डिजीज़ जिसकी वजह से आपने बकरियों का ट्रीटमेंट करवाया, फिर भी आपकी बकरियों ने खाना पीना नहीं कर रही हैं, तो भी आप उन इंजेक्शनों का उपयोग अपनी बकरियों में करवा सकते हैं। वहाँ पर भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसी के साथ साथ उन इंजेक्शनों का उपयोग यदि आपकी बकरियां नॉर्मल हैं, जैसे दूध देने वाली बकरियां हैं, उसमें भी यदि इस तरह की दिक्कत हो जाती है तो भी आप उन इंजेक्शनों का उपयोग अपनी भेड़ बकरियों में करवा सकते हैं। वहाँ पर भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। कहने का मतलब है कि नुकसान आपकी भेड़ बकरियों में ना के बराबर है, बट आपकी भेड़ बकरियों में रिजल्ट बहुत अच्छा देखने को मिलता है।
इसी के साथ साथ यदि आपकी भेड़ बकरियां प्रेग्नेंट हैं, गाभिन हैं, तो भी आप उनमें उपयोग कर सकते हैं। या यदि आपकी भेड़ बकरियों के बच्चे हैं, छोटे हैं, जैसे दो महीने चार महीने के हैं, तो उस स्थिति में भी आप उन इंजेक्शनों का उपयोग कर सकते हैं। इसी तरह से यदि भेड़ बकरियां जिस प्रकार से इंडाइजेशन से संबंधित कई दिनों से यदि आपकी भेड़ बकरियां कम खा रही हैं तो भी प्रयोग कर सकते हैं। या कई दिनों से भेड़ बकरियां बीमार हैं, लंबे समय से बीमार चल रही हैं, तो भी आप उनका उपयोग कर सकते हैं। या कई बार इस तरह की दिक्कतें हो गई कि आपकी बकरियों ने खाना पीना थोड़ा ज़्यादा खा लिया, उसकी वजह से अकड़ गई, जकड़ गई, तो भी आप उन इंजेक्शनों का उपयोग भेड़ बकरियों में करवा सकते हैं। वहाँ पर भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। देखो कौन से इंजेक्शन आते हैं। देखो सबसे पहले मैं आपको बता रहा हूँ, इसके लिए आपको इंजेक्शन उपयोग करना है। जिस तरह से इंजेक्शन आता है केरस का डोज लीव, जो आपको दिख रहा है डोज लीव, जिसके अंदर साल्ट आता है एल कैरिंटाइन। ये इंजेक्शन आप अपनी भेड़ बकरियों में ज़रूर इस इंजेक्शन का उपयोग करवाना चाहिए। बहुत अच्छा इंजेक्शन है, बेटर रिजल्ट देखने को मिलता है। लेकिन बहुत इस तरह के कमेंट्स आते हैं भेड़ पालक बकरी पालक कि इस Dozliv जो इंजेक्शन आता है वह हमें नहीं मिल पाता, तो इसकी जगह कौन सा इंजेक्शन लेना चाहिए वह भी बताया जाएगा। लेकिन जिस एरिया में आपको ये इंजेक्शन मिल रहा है तो आप इस इंजेक्शन का ही उपयोग कराएँ। देखो इस तरह का ये इंजेक्शन आता है। तो ये इंजेक्शन यदि आपकी भेड़ बकरियों का वजन जिस प्रकार से 30 केजी है, 40 केजी है, तो आप एक एम एल से लेकर के 2 एम एल आप इस इंजेक्शन का उपयोग करा सकते हैं। इंट्रामस्कुलर यानी मांस में भी लगवा सकते हैं और नस में भी आप इस इंजेक्शन का उपयोग अपनी भेड़ बकरियों में करवा सकते हैं। दोनों में ही आपकी भेड़ बकरियों के लिए सेफ इंजेक्शन है यदि आप अच्छा रिजल्ट लेना चाहते हैं। ये इंजेक्शन आप अपनी भेड़ बकरियों में किसी भी तरह की स्थिति हो जाती है तो प्रयोग करें, या यदि भेड़ बकरियों के बच्चे हैं, छोटे हैं, तो इनमें आप एक एम एल इस इंजेक्शन का, बड़ी भेड़ बकरी हैं तो दो एम एल, तीन एम एल, जिस प्रकार से साठ सत्तर अस्सी के जी है तो दो से तीन एम एल आप इस इंजेक्शन का उपयोग अपनी भेड़ बकरियों में करवाया जा सकता है, जो कि सेफ रहता है। इसी के साथ साथ यदि आपकी भेड़ बकरियों में यदि ये इंजेक्शन नहीं मिल पा रहा है तो उस इंजेक्शन की जगह विरबे कंपनी का एक Rumeric Injection आता है, उस इंजेक्शन का भी उपयोग कर सकते हैं, जिसके अंदर salt amino acid and B complex आता है, जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है। उस इंजेक्शन की भी डोज यही है जो सेम टू सेम मैंने बताई कि दो एम एल से लेकर के तीन एम एल बड़ी भेड़ बकरियों में, छोटी हैं तो एक एम एल इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस, इन दोनों में से कोई सा भी आपको एक इंजेक्शन का उपयोग अपनी भेड़ बकरियों में करा सकते हैं, जो कि सभी तरह की भेड़ बकरियों के लिए सेफ रहता है। अब इनके साथ आपको कौन सा इंजेक्शन का उपयोग करना है, इनके साथ आपको एक जो माइक्रोलेब्स का आता है Meconerv Vet injection, इस इंजेक्शन का उपयोग करें। देखो मैं जो इंजेक्शन उपयोग ले रहा हूँ वही इंजेक्शन आपको बता रहा हूँ। इसका बेटर रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। इसके अंदर साल्ट आता है, मिथाइलोकोबालामिन है, पायरोडोक्सिन हाइड्रोक्लोराइड है, निकोटिनमाइड है। ये इंजेक्शन नहीं मिले तो आप न्यूरोकाइंड प्लस भी ले सकते हैं मेनकाइंड का। दोनों इंजेक्शन एक ही काम करते हैं, लेकिन ये इंजेक्शन बेटर है यदि आप अपने भेड़ बकरियों में प्रयोग कराते हैं। इस इंजेक्शन की डोज क्या होती है कि जो यदि आप अब जो मैंने इंजेक्शन बताया Dozliv है, इनसे आपको इसकी डोज डबल लगानी है, यानी ज़्यादा। जिस तरह से यदि भेड़ बकरियां 30 से 40 के जी हैं तो इसे आप 2 एम एल, उससे ज़्यादा है तो आप 4 एम एल इस इंजेक्शन का उपयोग करा सकते हैं। ये इंजेक्शन भी आप इंट्रामस्कुलर व इंट्रावेनस, भेड़ बकरी के छोटे बच्चे हैं तो 1 से 2 एम एल ये इंजेक्शन लगाएं। ये इंजेक्शन भी आपकी भेड़ बकरियों के लिए सेफ इंजेक्शन है, कोई भी नुकसान आपकी भेड़ बकरियों में नहीं करेगा, बेटर रिजल्ट आपकी भेड़ बकरियों में देगा। तो आप न्यूरोकाइन इंजेक्शन लगाएं ये या Meconerv Vet लगाएं। ये क्या करता है कि बकरियों की कमजोरी दूर करता है, कमजोरी को उबारता है, साथ में पेट से संबंधित कोई दिक्कत है उनको कंट्रोल करता है, और बकरियों में जिस प्रकार से कमजोरी की वजह से खून की कमी आ गई है तो उनकी मात्रा को बढ़ाता है, साथ में बकरियों को स्वस्थ रखता है। बकरियां एक्टिव होंगी, ज़्यादा दौड़ेंगी भागेंगी। बकरों में भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, बहुत अच्छा इंजेक्शन है। लेकिन ये दोनों इंजेक्शन आप कब कैसे उपयोग करना है, कितनी डोज, दोनों इंजेक्शनों को आप एक सिरिंज में दूसरा इंजेक्शन ले लिया, एक सिरिंज में दूसरा ले लिया, दोनों साइडों में आप ये दोनों इंजेक्शन आप लगातार यदि जब तक यदि आपकी भेड़ बकरियां ठीक नहीं होती हैं, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन कंटिन्यूटी आप इस इंजेक्शन का उपयोग कर सकते हैं। कहने का मतलब है कि लगातार 4-5 दिन आप इस इंजेक्शन का दोनों का उपयोग कराएं साथ में, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। या यदि आपकी बकरियों में अदर कोई डिजीज़ हो गई, कोई भी बीमारी है, एक्स वाई जेड, बकरियों का थोड़ा टेम्परेचर बढ़ा हुआ या टेम्परेचर घटा हुआ है, उसकी वजह से दिक्कत है, उसमें आप अदर इंजेक्शन लगा रहे हैं तो उनके साथ भी आप इन दोनों इंजेक्शनों का उपयोग करा सकते हैं। वैसे यदि आपकी बकरियों में कोई बीमारी समझ में नहीं आ रही है तो भी आप इन दोनों इंजेक्शन का उपयोग बकरियों में साथ करवा सकते हैं, साइड इफेक्ट नहीं देखने को मिलेगा, बट आपको बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। तो ये वीडियो जितना हो सकता है भेड़ पालक हैं, बकरी पालक हैं, वेटरनरी हैं, उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की नॉलेज भरी वीडियो आपको इस चैनल पर इसी नॉलेज के साथ ऐसे ही मिलती रहेंगी। और यदि आपको कोई भी दिक्कत है तो नीचे जाके कमेंट्स में लेके उसी के अंदर वीडियो दे दी जाएगी। तो ये वीडियो जितना हो सकता है इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।